तो हिमाचल में कुल्लो मनाली, कसोल, रोहतां तो आपने बहुत बार देखा होगा बट आज आपको ले जाने वाले हो एक ऐसी अनेक्स्पोर्ड वैली में जो कि आपने नहीं देखी होगी तो वो है लग वैली और आज जाने वाले हैं हम लग वैली के माठा सौर तो ट्रिप की शुरुवात होती है मेरे घर से और मैं आज अपनी फैमली को भी ले जाने वाला हूँ जठानी विलेज तो माठा सौर तक गाड़ी नहीं जाती है गाड़ी जाएगी जठानी विलेज तक जो की है कुल्लू से 14 से 15 किलोमेटर दूर तो चलिए सफर में चलते हैं और बताते हैं आपको लग वैली की खुब सूरती तो दोस्तों अभी पहुँचे हम गांधी नगर तो गांधी नगर जाना जाता है कि यहां के हॉस्पिटल के लिए और दूसरा यहां पे काफी अच्छे-च्छे रेस्टरंट भी है और साथ में यहां पे काफी जादा फॉर्नर रहते हैं बहुत टाइम से तो मतलब एक तरह से कह लो कि यहां के लोकल हो चुके हैं फॉर्नर जो कि यहां गांधी नगर में रहते हैं तो मेरे घर से कुलू का रास्ता लगवग 14 किलोमेटर है जिसमें कि आपको आदा घंटा कम से कम लग जाएगा तो फानली पहुंच चुके हैं हम कुलू में तो कुलू पता ही आपको फेमस है अपने कुलू दशेहरा के लिए ऐसा नहीं कि यहां सिर्फ एक दिन का दशेहरा होता है बलकि साथ दिन तक चलता है यहां पर दशेहरा और यहां के जो में लॉर्ड हैं वो हैं लॉर्ड राम और सबसे खास बात यहां की यह है कि यहां पे जो अश्व मेव यग्या में राम भगवाने जो मूर्ती बनाई थी वो यहीं पे है कुलू में तो कुलू सेटी बहुत अच्छी है यहां पे आपको सब कुछ मिल जाएगा अगर आपने शॉपिंग करनी है शॉपिंग के लिए भी आ सकते हैं और जो दूसरी बात है सिनेमा हॉल भी बहुत बड़ा है हॉस्पिटल से लेकर A to Z आपको यहां पे मिल जाएगा तो वैसे आपने मेरे पुराने व्लॉग में देखा होगा यह वाला बस्टेंड तो यह में कुलू बस्टेंड है और जो उसके साथ रीवर वहरी है यह है सरवरी रीवर और यह आती है लग वैली से तो आज इस रीवर को ही फॉलो करते होए हमें जाना है टूवर्स लग व तो यह खुबसूरत सी जगा थी कुलू तो अब हमें क्या करना है हमें जाना है टूवर्स लग वैली तो सीधा जो रोड आगे को चला गया वो जाता है टूवर्स मनाली बट हमें यह वाला रोड नहीं लेना है बलकी लेना है लेफ्ट वाला जो की जाएगा गर्मेंट स्क पीछे को और जाएंगे हम टूवर्ड्स लग वैली तो रास्ता बता दूँ यह वन वे है और जाने का रास्ता यह वाला है आने का दूसरी साइड से है तो यहां से रास्ता यह जाता है मेरे घाओं के लिए मेरे जाहता है और यह जाता है मेरे नानी के गाओं के लिए है तो एक ही लगवैली बहुत बड़ी लगवैली खूब सूरत भी बहुत जादा है तो एक्चुली यह आप कैसा था कि पहले धरमशाला होते हुए यहां भूझ जोते है वहां से लगवैली जुड जाती बट वही बात है कि निताओं ने यह वाला जो रूट था और जो ये वाला प्रोजेक्ट था वो हवा में उड़ा दिया अधर्वाइस सीधा धरमशाला से आपको जोगिंदर नगर आना था वहां से आपको होते हुए लगवैली उतरना था और यहां से कुलुमनाली तो बहुत अच्छा रूट होने वाला था खासकर हमारे लिए बहुत अच्छा हो जाता अगर हमें धरमशाला जाना पड़ता है या फिर टूरिस्ट के लिए तो सबसे जादा अच्छा हो था बट ऐसा हो ना पाया बेंट चड़ गया यह प्रजेक्निताओं के तो अच्छली हम यहां इसलिए रुके थे क्यूंकि मम्मी की बावी जी को हमने यहां से पिक करना है मममी आप आज अपनी नानी के घर जा रहे ना है तो एक ममम और मेरी मासी यह अनुब तो आज अपनी नानी के घर जा रही है हमने भिले जाएंगी वहां पे तूर्फ मिनेम्मपको आदा चाहिए कुलू से लेकर जठानी पहुँचने तक तो 15 किलोमेटर है तो वैसे पहाड़ों में 15 किलोमेटर बहुत जादा होता है as compared to planes में, planes में जहां पे आप 15 मिनट में अराम से 15 किलोमेटर पहुन सकते हैं, वहीं पे आपको पहाड़ों में उसको उसका double time लगेगा, तो finally अब हम जठानी गाउं के लिए पहुचने वाले हैं उसके बाद हमें track करके ही जाना होगा मठासौर तो कुछ देर और चलने के बाद finally हम पहुच चुके हैं उस खुबसूरत गाउं में जिसका नाम है जठानी तो बहुत ही जादा खुबसूरत गाउं है और यहां के घर जो हैं वो और भी जादा खुबसूरत हैं कुछ एक बहुत फुराना अर्केटेक्चर पर बने हैं कुछ एक नए और कुछ एक तो दोनों का मिक्स्चर हैं तो बहुत खुबसूरत गाउं है यह जठानी तो फाइनली पहुच चुके हम जठानी में गाड़ी लगा दी है और यहां से होगा track पैदल तूवर्ड्स मठा सौर तो लगवग आदे घंटे का रास्ता यहां से मानल फॉर्टी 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 लग सकता है मैं तो मौसम अभी बेहत खुबसूरत है तो जो आपको वाइट वाइट दिखाई दे रहा है वीच में तो लगें सेप के पेड के ओपर नेट ताकि उनको हेल स्टोन से बचाया जा सके हां तो करने मुड़ी बीरी जाओं भै हां तो करने मिया तूसरों की जिए यह देखो यह थे वो नेट लगे हुए पेड़ों में तो रही का पेड़ है यह कितना बड़ा है तो अब बीर गिल को थोड़ा खाना जूरत पड़ती है तो इसलिए हमार बाद जंगलों में काफे कुछ होता खाने को जासिए बेरीज तो आदे घंटे पैदर चलने के बाद थोड़ी शेनर्जी कम हो चुकी है है अग्जणी सीधी खड़ी चड़ाई यहां पर बिल्कुल ऐसा नहीं था स्टार्टिंग मेरे प्लेड हो कुछ ऐसा हो जहां से गाड़ी रखी वहां से खड़ी चड़ाई तो आसी खड़ी में हालत पत्ली हो जाती है तो अशलिए ट्राइ करें कि सांस अगर कमफलाद न वो हमारी फाइनल डेस्टिनेशन है तो फाइनली इस खुबसूरत लोकेशन पहुँच गया है गए हैं जिसका नाम है माठा सौर तो दोस्तों ये माठा सौर प्रकृति सौंदेरे से भरपूर है और हर्याली से घिरा हुआ है जो इसे एक आदर्स्थान बनाता है जहां आप प्रकृति के करीब जा सकते हैं और यहां बैठ के आपको ऐसा ही लगता है कि जैसे आप प्रकृति की गोद में हूँ तो इस से जादा खुबसूरत चीज आपको मिले गए नहीं लग वैली में तो इसलिए अगर कभी भी जिन्दगी में मौका मिला लग वैली में आने का तो इस खुबसूरत से प्लेस को जरूर विजिट करना और कमेंट सेक्शन में जरूर बताना आपने कि आपको कैसा लग आज का ये खुबसूरत जगा माठा सौर थोड़ी देर पहले यहां पी इतना सब दिखाई देर था अब सब बंदो चुका है तो इतनी जो फॉग है इतनी जल्दी बहरा है कि क्या बता है देखो दोंदे तो यहां पे अपने दो दोस्त मिले है भूमतिर से एक नाव की थे दोसरा शर्मे मतला है नाव दोसरा एक रागव और दोसरा अनुच तो बोल आजका स्कूल में मस्ती चली है स्कूल बंद है तो उससे जादा मज़ा कुछ हो नहीं सकता हो ला है स्कूल की रही है थोड़ी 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 याद लाए है जर थो खला थ उस bowl दो जा ए तो यह अनन एअ बड़ी थे पर लाज रही है तो यह जो मतल शवार ईसलिए बोला जाता है यहां को स्वार क्योंकि हम चोंट टालाब है Pat तो जो मेरे पीछे दिखाए दे रहे है आपको वो मंदिर माता फंगनी का है हमारे ही कुल्च माता का तो इसी के साथ इस खूब सूरत जगा को अलविदा करने का टाइम आ चुका है महा भारत काल खतम हुआ उसके बाद जब देवी देपता नीचे से आए मीन्स है जो हमारी म जो मेरी मममा है उनकी जो कुल्देपता है वो शिर्टेशन है और हमारी कुल्दे भी मता फंगनी है तो बहत खूब सूरत है ये माठा स्वार अब बापज चलते हैं जठानी की और जहां पे मममा बैठी है तो अब लंच्टाइम हो चुक है हमारा थक चुक है बहुत लग तो अब उपर टॉप पर पानी नहीं था तो इसलिए हम एक ऐसी जगह पर रूखें जहां पर पानी आ रहा है और वहीं पर बैठके पानी पीएंगे और खाना भी खाएंगे तो खाना हम पैकर के लाएं तो कसम से खुबसूरत है बहुत खुबसूरत बहुत मज़ा आया उपर जाने का यहां से पूरी जो हमारे गाओ वाली साड़ है मतलब जो कालंग शालंग वाली जगह है तियून तक यहां से दिखता है पूरा कईयर दिखता है और इवन जो स्नो केट माउंटेन है भी फुल सब्सक्राइब करने के बाद तो लग बखादा पोना घंटे तक ट्रैक की आते वक्त तो जाती बत लगेगा आपको 45-1 आर टाइम आते भर लगेगा आते वक्त लगेगा आते गंठे से पुना घंटा और अब जाना है हमने जटानी गाओं में अब पहुंच चुके हैं हम जठानी गाउं में और इस गाउं की जितनी ज़्यादा तारीफ करें इसकी सुन्दर्ता की उतनी कम होगी तो दोस्तों आज के इस व्लॉग को अब हम यहीं वीराम देंगे तो जाने से पहले जरूर बताना कमेंट सेक्शन में की कैसा लगा आपको माठा सौर और कैसा लगा आपको जठानी विलेज तो जाने से पहले इस वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को जरूर सबस्क्राइब करना तो मिलेंगे नेक्स व्लॉग में तब तक के लिए नमस्कार